दोस्तों कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जिसके आप जानते हैं अभी बरसात चल रही है और बरसात के टाइम पे एक चीज़ बहुत आपने नोटिस करी होगी, हमारे घर पे जो भी मेटल की बॉडी वाले Set Top Box होते हैं, कुछ इस तरीके के जिनकी मेटल की बॉडी होती है, या जो भी मेटल की बॉडी वाले हमारे डिवाइस होते हैं, उनमें अक्सर करंट देखने के लिए हमें मिलता है। गलती से हाथ चला जाए, काफ़ी बार कुछ ऐसे होते हैं जिनमें हाथ लगने पर करंट लग जाए, बहुत जोरदार लगता है, किसी में हल्का फुल्का लगता है, लेकिन करंट लगता है, अक्सर ये बरसात में होता है। ये किन कारणों से होता है, इसका सोल्यूशन किस तरीके से होना है जिससे आप बच सकें, तो हम कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर बताएंगे जिससे आप हमारे इन वीडियो में बताई गई चीज़ों को फॉलो करके उनको आप उन प्रॉब्लम का सोल्यूशन करके इन चीज़ों को आप है ना रोक सकते हैं, जिससे आप के पास जो ये चीज़ें हो रही हैं वो खतरे से आप बच सकें। अब यहाँ पर देखिए, अभी तो बहुत सारे कस्टमर हमारे पास इस प्रॉब्लम को लेके आए, हमने उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी किया। ये प्रॉब्लम बहुत सारे कारणों से आती है। ये प्रॉब्लम हमारे Set Top Box के अंदर प्रॉब्लम आने की वजह से भी आती है, ये किन किन्हीं अदर कारणों से भी आती है। देखिए कारण आपको समझाता हूँ। अब Set Top Box से क्या-क्या चीज़ें हमें देखनी है और कैसे इसका सोल्यूशन करना है वो देखिएगा। अब यहाँ पर जो Set Top Box जिसकी मेटल की बॉडी होती है, अक्सर होता क्या है कि वहाँ पर सप्लाई के अंदर एक प्रॉब्लम आती है। सप्लाई के अंदर एक छोटे से कंपोनेंट की प्रॉब्लम आती है, उस कंपोनेंट की वजह से ये करंट की प्रॉब्लम। अब होता क्या है ना, काफ़ी बार बरसात में जब बादल गरजते हैं, बिजली चमकती है, तो उस वक्त LNB के थ्रू, LNB के थ्रू हमारे आ, आ, सप्लाई में बहुत ज़ोरदार एक, एक स्पार्क पहुंचता है, जिससे एक कैपेसिटर होता है वो फट जाता है। अब होता किस कारण से है वो बताता हूँ। अब LNB का जो कनेक्टर होता है, यहाँ पर LNB का जो वायरिंग होती है यहाँ पर लगती है LNB पे, और इसका जो बाहर का आप देख रहे हैं ये, ये ग्राउंड जिसको बोलते हैं, ये ग्राउंड, ये ग्राउंड हमारा यहाँ से इसके पूरे ग्राउंड से कनेक्ट होके, यहीं से कनेक्ट होके इसके ग्राउंड के वायर से लगकर इस सॉरी इस कैपेसिटर तक पहुंचता है। ये छोटा सा कैपेसिटर आप देख रहे हैं, इस कैपेसिटर तक पहुंचता है। यहाँ पर आ, ये सप्लाई इसमें लगी हुई है, आपको दूसरे सप्लाई में दिखाता हूँ इस कैपेसिटर कैसे पहुंचता है वो आपको बताता हूँ। अगर आप यहाँ पर देखें तो ये कैपेसिटर का जो एक लेग है वो हमारे यहाँ पर आउटपुट में जो ये आ, आप देख रहे हैं पट्टी, इसके ग्राउंड से कनेक्टेड है इस कैपेसिटर का एक लेग। ध्यान से देखें और समझें, जो लोगों को लगता है कि यहाँ पर सीखना सीखने को मिलेगा तो देखिएगा जरूर। इस कैपेसिटर की एक लेग कहाँ से जुड़ी है देखिए आप, ये देखिए यहाँ पर और यहाँ पर, और यहीं से होते हुए ये देखिए इधर से होते हुए इधर, यानी कि ग्राउंड की वायर से कनेक्टेड है, जो कि ग्राउंड की वायर ये इससे कनेक्टेड होती है और ये आपके इन ग्राउंड के इन पार्ट से कनेक्ट होता है। तो LNB से जो जोरदार सा एक स्पार्क वहां से पहुंचता है वो इस कैपेसिटर तक पहुंचता है, और ये कैपेसिटर क्या होता है, फट के शॉर्ट हो जाता है। अब जब ये कैपेसिटर शॉर्ट हो जाता है या हाफ शॉर्ट होगा जो भी है, तो इस कैपेसिटर का जो दूसरा लेग है उसको ट्रैक करें आप, ये दूसरा लेग कहाँ तक पहुंच रहा है, यहाँ पर और इसके बाद यहाँ पर। ये मेन कैपेसिटर जहाँ पर जहाँ पर 220 वोल्ट फिल्टर हो गए 350 वोल्ट बनती है। इनपुट 220 वोल्ट यहाँ से हमारी हुई और इस कैपेसिटर पहुँचने तक वो 350 वोल्ट पहुँच जाती है। तो इसका जो प्राइमरी सेक्शन है और प्राइमरी सेक्शन में जो कैपेसिटर लग रहा है, जिसमें पूरी पूरी वोल्टेज यहाँ पर साढ़े तीन सौ करीब मिलती है, उस कैपेसिटर के नेगेटिव से ये कैपेसिटर, जो कैपेसिटर हम बोल रहे थे फट जाता है, अक्सर लीक हो जाता है, उसके नेगेटिव से जुड़ा है। अब होता क्या है, अगर ये शॉर्ट होगा तो शॉर्ट होने से क्या होगा, यहाँ और यहाँ का, यहाँ प्राइमरी और सेकेंडरी का जो ग्राउंड है वो ग्राउंड एक हो जाएगा और यहाँ का जो वोल्टेज आपका है वो उस आर पार होने लगेगा। अक्सर आपने एक चीज़ और नोटिस करी होगी, LNB का जो कनेक्टर आप LNB पे घुमाते हैं उसमें भी बहुत जोरदार करंट काफी बार देखने के लिए मिलता है। वो इसी कैपेसिटर की लीक या खराब होने की वजह से होता है। या तो आप इस कैपेसिटर को चेंज कर लो या आप यहाँ पर इसको हटा दो। अच्छा, यहाँ पर इसको हटाओगे तो भी काम करेगा, लेकिन चेंज कर दो बेटर होगा। ये एक सेफ्टी के लिए भी होता है और ये आ, इसका जो मेन यहाँ पर लगाने का मकसद, आप सोचोगे कि यार कंपनी क्यों लगा के दे रही है जब ये इस कारण से ये बनता है, असल में फिल्टर करने के लिए होता है। ठीक है, इसका मेन काम फिल्टर करना है। तो यहाँ पर वन के भी इसकी वैल्यू वन के वी और 102 इसकी वैल्यू होती है। तो इस कैपेसिटर के लीक होने की वजह से ये प्रॉब्लम आती है। डिटेल से मैंने आपको समझाया था थोड़ा। हाँ, वीडियो में जो चीज़ें आपको बताई वो लंबा हो गया बताना, लेकिन समझाना भी ज़रूरी था। एक प्रॉब्लम आपकी ये है। दूसरी प्रॉब्लम कहाँ से है? दूसरी प्रॉब्लम आपकी ये मेन जो लीड है इसका यहाँ पर के आसपास कहीं से कट जाना और कटने की वजह से इधर पे जो आप ढक्कन लगा के रखते हैं वो मेटल से टकरा। ये कारण कुछ कुछ इसका भी हमने देखा है, ऐसा होता है अक्सर, ये जॉइंट के पास में कट जाता है और ये मेटल से टकराता है, जिसकी वजह से करंट होता है। ये 100 में से दो कारण, दो केस ऐसे आते हैं, लेकिन ज़्यादातर केस इसी कैपेसिटर की वजह से होता है। अब एक कारण और है, एक कारण सबसे बड़ा क्या है, वो Set Top Box से नहीं होता है। वो होता कहाँ से? वो होता है हमारे इस Set Top Box से जो टीवी कनेक्टेड है उससे होता है। अब देखिए मैं आपको फिर से समझाता हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये कनेक्ट किया ऑडियो वीडियो में। अब आपको मैंने अभी क्या बोला था, ये जो ग्राउंड है, ये ग्राउंड है, इसका जो बाहर का ये ग्राउंड है, ये ग्राउंड है, सब एक है, ये सब एक है और यही ग्राउंड हमारा बॉडी के साथ भी कनेक्ट है। तो वही ग्राउंड हमारा यहाँ पर भी आ रहा है और ये टीवी से जुड़ा हुआ है, टीवी से जुड़ा है और टीवी का जो ग्राउंड है उसमें भी वही फंक्शन है, उसमें भी वही कैपेसिटर लगा है और प्राइमरी सेक्शन से वो जुड़ा है। अब टीवी में अगर लीकेज होगा, टीवी के अंदर या जो भी डिवाइस इसे आप कनेक्ट कर रहे हैं, जो भी आप स्क्रीन जो भी कनेक्ट कर रहे हैं, उसमें अगर लीकेज होगा तो वही लीकेज इसके थ्रू इसके ग्राउंड तक, इसके बॉडी तक भी पहुंचेगा।
अब Set Top Box का तो समझा दिया, अब जो डिवाइस इसके साथ आपने कनेक्ट किया हुआ है इन लीड के साथ में, उन डिवाइस में भी वो प्रॉब्लम को आप फाइंड करें जो प्रॉब्लम इसमें आपको मैंने बताई थी कैपेसिटर लीकेज की। उसमें भी जो कैपेसिटर फिल्टर के लिए लगा हुआ है, प्राइमरी और सेकेंडरी का जो ग्राउंड को बीच में लगा हुआ रहता है, उसको भी आप एक बार ज़रूर देखें। अब उस कैपेसिटर की लोकेशन यहाँ पर तो आपको समझा दी, वो लोकेशन ट्रांसफार्मर के जस्ट बगल में वन के बी एक सौ दो नंबर से होती है या ऑप्टोकपलर के जस्ट बगल में लगा हुआ रहता है। ऐसा ही एक यहाँ पर भी होता है, ये प्राइमरी सेकेंडरी से जुड़ा नहीं होता है, ये होता है। अब देखिए प्राइमरी और सेकेंडरी के बीच में एक लाइन बनी हुई है, लाइन के बीच में सिर्फ तीन कंपोनेंट आपको देखने के लिए मिलेंगे। एक ट्रांसफार्मर जो कि प्राइमरी सेकेंडरी एक एक आधा आधा रहता है, और एक कैपेसिटर जो प्राइमरी एक में और सेकेंडरी एक में जुड़ा हुआ है, एक ऑप्टोकपलर जिसकी दो लेग प्राइमरी में दो लेग सेकेंडरी में, तीन कंपोनेंट है जिसमें एक कैपेसिटर भी है। अब वो डिवाइस जो इसे आप कनेक्ट कर रहे हैं उसमें भी लीकेज आने की वजह से ऐसा होता है, तो उसको भी चेक करवा लें, ठीक है। ये चीज़ें अगर आप कर लेंगे तो आपको कभी भी करंट नहीं लगेगा। LNB के जो कनेक्टर में करंट आ रहा है, बॉडी में करंट आ रहा है, इनकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन यहीं से आप कर सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर देना, और इस चैनल को आप चाहें तो भाई थोड़ा सा सपोर्ट कर सकते हैं। छोटी मोटी जानकारी देता रहूँगा और आ, कुछ ना कुछ समझाता रहूँगा, बस आपका सपोर्ट चाहिए और आपका है ना इसी तरीके से प्यार चाहिए। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए और कुछ सीखने के लिए।